अज जो ना जामियां में भी दर्भ हो रहा है क्या कहेंगे आप इसके नागृता बिल्ट से इस देश के किसी जी नागृत का कोई सब्बंद नहीं नहीं हिंदू का ना मुसल्मान का इस नागृता संसोदन में लाया गया है अफगानेस्तान पाकिस्तान पंगला देश से प्रिश्यन आदरी जो प्रवावित हुए हैं धर्म के आधार पर इनको पीड़ित किया गया है इनको भगा दिया गया है ऐसे लोग सरणार्थी बनके इंदुस्तान में उन सरणार्थियों के लिए है अब आप जामिया की बात कर रहे हैं अगले मुसलिम इनिवस्टी की बात कर रहे हैं तो जैसे स्क्ष के समय कोंग्रेस ने योजनाबद तरीके से देश में कि वियुकानु 9 1 सारे देशने साम्प्रताइप दंग कराकर के हिंदु मुसल्मान पूट डालना चाहती है मैं तक हिंदु मुसलमान एकरूँ आस ब verf आकरे करूंगा मुसलमानों का इस भी से कोई लेना कि हएं अगर कोई बत्तमीदी करने की कोशिस करेगा कानुन को अपने हाथ में लेगा तो फिर कानुन अपना काम करेगा पिस पर सरकार को दोपने की अवश्यक्ता नहीं है जैसा हमने मेरट में van में किया जैसा कि आपके त metal जला दिया जाता हूँ किया जाता है और उसमें क्या कहेंगे अब बहुत सरणाव घटना हुई हम समशार हैं उस बेटी के साथ पहले दिन जब ये चर्चा अमारे संग्यान में दो साल पहले आई थी तब से में पूरी तागा से बिटिया के साथ खड़ा था और हमने वहां के जिला प्रशासन से कहके ततकाल घट करना के देट दो घंटे के अंदर ही पहांचो अपराधियों को पकड़वा लिया था अब वो जेल के से उपकारना चाहिए और मेरा मानना है जिस प्रकार से हैदराबाद में बलातकारी के साथ हुआ ऐसे ही जहां कोई बलातकार करें सारे देश में ततकाल व्यक्ति को कोड़ केस में चल रहा है आज क्या सही है क्या गलत है इसका निर्णे कोड़ कर सकता है साक्षी मारा नहीं कर सकते उत्तर प्रदेश में विरोधी पार्टी कह रही है कि देश की बात कर रहे है मोधी जब पड़ोसी मुल्क से उनका विरोध है जैसे चीन और पाकिस्तान से तो देश को तोड़ने का काम कर रहा है पाकिस्तान और चीन क्या कहेंगे चीन का पाकिस्तान का काम है देश को तोड़ने का हमारा काम है देश को चोड़ने का आज भारत विश्ट में बहुत बड़ी तागत वाला हो गया है और मुझे लगता आने बाले पांच-छे साल के अं से हम सारे देश में चाह रहे हैं सारे में अभी जो नहीं यह पर पहले से जानकारी ती जैसे इमानी मंत्री को उसका घ्यान हुआ जो भी दोसी होगा वक्सा नहीं जाएगा अगर आवसकता पड़ी इस पूरे केश को से जाच कराने की तो भो भी कराई जाएगी परन्त दोस्यों को दंडित किया जाएगा